Hello friends, welcome to Devbhoomi career point. तो आज थोड़ा भूगोल का एक topic समझेंगे। मैप रीडिंग के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा भारत की कुछ भौगोलिक चीज़ें जो कि एग्जाम के लिहाज से आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगी। ठीक है, इसमें जानेंगे कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट फैक्ट जो परीक्षाओं में पूछे ही पूछे जाते हैं, आप मान के चलिए इसको। और ये भूगोल से रिलेटेड है आज का पूरा topic, और I hope आपको पसंद भी आएगा और ये आपके काम भी आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पे, सबसे पहले तो आप भारत के जो चारों छोर हैं, उत्तर में, दक्षिण में, पूर्व में और पश्चिम में, उनको जान लीजिए। ठीक है, मैं बात करूँ, देखिए भारत के जो चारों छोर हैं, पूर्वी भाग का जो अंतिम छोर है, पूर्वी भाग बोले तो ये अरुणाचल का हिस्सा आपको दिख रहा है ना, सबसे पहले सूर्योदय यहाँ पे होता है, तो पूर्वी छोर का सबसे अंतिम भाग है वालांगू। ठीक है, उत्तर में देखिए J&K है, आप सभी को पता है। J&K में जो उत्तरी भाग का अंतिम पॉइंट है उसको बोला जाता है इंदिरा कॉल। ये काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है। उसके बाद चलते हैं पश्चिमी भाग की तरफ। ये देख लिया आप, गुजरात यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है। गुजरात को बोला जाता है जो पश्चिमी छोर है, वहाँ पे पश्चिमी पॉइंट है, वहाँ पे सर क्रीक। ठीक है, ध्यान रखेंगे वेस्ट में। और साउथ वाला तो मैक्सिमम एग्जाम में पूछा गया है इंदिरा पॉइंट, भारत का दक्षिणतम बिंदु है इंदिरा पॉइंट। ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो ये चार के चार आपको पॉइंट पता चल गए भारत के। अब मैं बात करूंगा जो आज का ये वीडियो होगा, इसमें हम जानेंगे तटरेखाओं से संबंधित फैक्ट और साथ साथ भारत का तटीय जो भाग है, किस भाग को क्या बोला जाता है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट topic होगा, इसको समझिए आप। ठीक है, तो सीधे आते हैं। देखिए काफ़ी बार माइंड में क्वेश्चन बनता है, जैसे मालाबार तट कौन सा है, कोरोमंडल तट किसे बोला जाता है। ठीक है, तो इसको आज अच्छे से समझाऊंगा मैं आपको। तो सबसे पहले जाते हैं पश्चिमी तट की तरफ। ठीक है, ये पश्चिमी तट है। तो पश्चिमी तट में देखिए मैंने अलग अलग कलर से यहाँ पे बनाने की कोशिश की है। मेरी ड्राइंग इतनी अच्छी नहीं है, फिर भी मैंने आप लोगों के लिए कोशिश की है ताकि आप अच्छे से समझ पाएँ। तो देखिए गोवा से गुजरात तक का जो एरिया है, समझ पा रहे हैं, ये गुजरात से लेकर गोवा तक का जो एरिया है फ्रेंड्स, इसको बोला जाता है कोंकण तट, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। ठीक है, गोवा से लेकर कर्नाटक का जो एरिया है इसको बोला जाता है केनरा तट। ठीक है, और कर्नाटक से लेकर यहाँ पर नीचे केरल तक का जो ये तटीय मैदान है ये कहलाता है मालाबार तट। ये सबसे ज़्यादा बार पूछा जाता है मालाबार तट। और इसी तट पे मिलती है सर्वाधिक लेटेराइट मिट्टी। ठीक है, जो चाय की खेती के लिए काफ़ी अच्छी मानी जाती है। तो समझ पाए ना आप, केरल से कर्नाटक मालाबार तट हो गया, कर्नाटक से गोवा तक का एरिया जो तट बोला जाता है उसको बोला जाता है केनरा तट, और गोवा से लेकर गुजरात तक का कोंकण तट। समझ पाएंगे, पश्चिमी तटों की बात हो गई। ठीक है, अब देखिए कोंकण तट से लेकर गुजरात से लेकर टोटली केरल तट तक जो ये पश्चिमी पहाड़ियाँ हैं, इन पहाड़ियों को बोला जाता है सह्याद्री पर्वत। ठीक है, तो पश्चिमी घाट या पश्चिमी पर्वतों को क्या कहा जाता है, क्वेश्चन बनता है, तो इनको बोला जाता है सह्याद्री पर्वत, जिसकी टोटल लेंथ है 1600 किलोमीटर। ठीक है, ध्यान रखेंगे। नाम सह्याद्री किससे संबंधित है, तो पश्चिमी घाट से संबंधित है, पूरे पश्चिम का एरिया आता है इसमें कवर होकर। ठीक है, और इसमें एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अभी बताऊंगा मैं आपको। अब पश्चिमी भाग तो क्लियर हो गया, ठीक है, समझ गए ना आप। अब चलते हैं पूर्वी तट की तरफ। तो पूर्वी तट में देखिए ये तमिलनाडु है सबसे नीचे, तमिलनाडु से लेकर आंध्र प्रदेश, यहाँ पे आंध्र प्रदेश है, यहाँ पे तमिलनाडु से आंध्र प्रदेश तक का तट कहलाता है कोरोमंडल तट। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है। ठीक है, तो मालाबार तट पश्चिम में है और कोरोमंडल तट पूर्व में है। और हम बात करेंगे फिर आंध्र प्रदेश से लेकर पश्चिम बंगाल तक का क्षेत्र कहलाता है, जैसा कि मैंने ये ब्लू में दिखाया आपको, that is called delta क्षेत्र। और इसके बाद पश्चिम बंगाल से लेकर ऊपर अरुणाचल प्रदेश की जो सीमा है वहाँ तक जो पूर्वी क्षेत्र है वो कहलाता है पर्वतीय क्षेत्र। यहाँ से पर्वतीय क्षेत्र शुरू हो जाता है। ठीक है, तो पश्चिमी तट और पूर्वी तट दोनों समझ पाए ना आप, तटीय जो मैदान है उनको क्या कहा जाता है। तो पूर्वी तट एक बार फिर से रिवीजन कर देता हूँ। तमिलनाडु से आंध्र प्रदेश तक के तट को बोला जाता है, समुद्र तट को कोरोमंडल तट। आंध्र प्रदेश से पश्चिम बंगाल तक को बोला जाता है डेल्टा क्षेत्र, और पश्चिम बंगाल से लेकर ऊपर तक बोला जाता है पर्वतीय क्षेत्र। और जैसे मैंने अभी आपको बताया पूरे पश्चिमी भाग को हम कंबाइन करते हैं, जो पहाड़ियाँ हैं यहाँ पे पश्चिमी घाट, that is called Sahyadri पर्वत। वैसे ही पूर्वी श्रेणी जो है इसको बोला जाता है, यहाँ तक ज़्यादा हो गया, ये डेल्टा क्षेत्र के नीचे से लेकर कोरोमंडल तट होते हुए जो पूर्वी क्षेत्र की पहाड़ियाँ हैं ये कहलाते हैं महेंद्रगिरी। ठीक है, ध्यान रखेंगे महेंद्रगिरी पहाड़ियाँ कहाँ पे हैं, पश्चिम में, पूर्व में है भारत के। और सह्याद्री पर्वत कहाँ है, पश्चिम में है। ठीक है, समझ पाए होंगे। और महेंद्रगिरी पर्वत की जो ऊंचाई है, जो हाईएस्ट पीक है इसका, वो 1015, सॉरी इसकी टोटल लेंथ है 1015 किलोमीटर है। ठीक है, पीक नहीं, सॉरी माफ़ कीजिएगा। महेंद्रगिरी की जो सीरीज है इसकी टोटल लंबाई है 1015 किलोमीटर। ठीक है, समझ पाए होंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट ये है इसमें, और सबसे ज़्यादा बार क्वेश्चन पूछा गया है इससे कि जहाँ पे पश्चिमी तट और पूर्वी तट मिलते हैं वहाँ पे कौन सी पहाड़ियाँ हैं। तो देखिए मैंने आपको दिखाया, यहाँ पे रेड से दिखाया इस टाइप, और इस साइड ऑरेंज से है। तो जहाँ पे पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट मिलते हैं, ये देखिए नीचे यहाँ पे है कार्डमम की पहाड़ियाँ। ठीक है, ये केरल में है ये प्लेस, ध्यान रखेंगे। कार्डमम की पहाड़ियाँ इसलिए बोलते हैं क्योंकि इन पहाड़ियों में कार्डमम यानी इलायची की खेती काफ़ी ज़्यादा होती है, इस वजह से बोला जाता है इसको कार्डमम की पहाड़ियाँ, जहाँ पे पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट का मिलन होता है। ठीक है, समझ पाए होंगे। अब देखिए थोड़ा जान लेंगे तटरेखा से लगे राज्यों के बारे में। तो देखिए तटरेखा क्या होती है, उन ऐसे राज्य जिनका कुछ भूभाग समुद्र को छूता है वो तट कहलाता है। ठीक है, समझ गए होंगे। तो भारत में तटरेखा से जो लगे हुए राज्य हैं टोटली 9 राज्य हैं वो। ठीक है, और प्रादेशिक सीमा है भारत की 12 समुद्री मील।
अब प्रादेशिक सीमा क्या होती है, काफ़ी लोग कंफ्यूज रहते होंगे इसमें, जैसा कि मैं सोचता हूँ, ठीक है। देखिए प्रादेशिक सीमा का मतलब ये है, अच्छे से मैं आपको समझाऊंगा। यहाँ पे तमिलनाडु है, ठीक है, समझ पा रहे हैं। तमिलनाडु से समुद्र में 12 मील आगे तक भारत का हिस्सा हुआ, समझ गए। मैं तमिलनाडु से यहाँ से बोट में गया, नाव में गया, नाव से मैं समुद्र में आगे 12 किलोमीटर या सॉरी 12 मील की रेंज तक जा सकता हूँ, ठीक है। 12 मील की रेंज से आगे भारत का हिस्सा नहीं रहा वो, तो फिर हम कह नहीं सकते कि हम कहाँ पे हैं। केवल 12 मील के अंदर जो समुद्री सीमा है, भारत की प्रादेशिक सीमा, वो 12 मील है समुद्र में, ठीक है, समझ पाएंगे। तो 12 मील, और जहाँ पे एक समुद्री मील का मतलब होता है 1852 मीटर, ठीक है, या 1.852 किलोमीटर, समझ गए होंगे आप। ये काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है एक समुद्री मील बराबर कितना होता है, ठीक है, तो समझ गए होंगे आप। तो तटरेखा से लगे हुए 9 राज्य हैं। अब वो कौन कौन से 9 राज्य हैं मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे मैंने लिखा है, देखिए, गुजरात, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, गोवा, ओडिशा, महाराष्ट्र और वेस्ट बंगाल। तो ये 9 राज्य लगे हैं तटरेखा से, जो कि तटरेखा कहने का मतलब समुद्र से इनका क्या होता है, मिलन होता है इनके कुछ स्थल का। और इनमें सबसे ज़्यादा लंबी तटरेखा वाला राज्य है गुजरात। ये काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया कि भारत का सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य कौन सा है, तो ये है गुजरात। और दूसरा सबसे बड़ा तटरेखा वाला राज्य कौन सा है, ये भी क्वेश्चन बनता है, तो ये है आंध्र प्रदेश, ठीक है, समझ पाए होंगे आप। तो यहाँ पे क्लियर हो गया ना आपको। आज आपने जाना होगा कि तटीय मैदानों को क्या कहा जाता है पश्चिम और पूर्व में, और कितने राज्य छूते हैं समुद्र को, और कौन सा उसमें सबसे ज़्यादा सीमा छूता है, ठीक है। और उसके साथ साथ मैंने आपको बता दिया भारत के जो सभी छोर हैं, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ। यहाँ पे आप देख लेते हैं, इसमें एक फैक्ट छूट गया यहाँ पे देखिए। अब बात करेंगे भारत में केवल 2 ज्वालामुखी हैं, ठीक है फ्रेंड्स, समझेंगे, 2 ज्वालामुखी हैं जो कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह में है, जिसमें मैं बात करूँ नारकोंडम, नारकोंडम ज्वालामुखी निकोबार में है, जो कि एक सुप्त ज्वालामुखी है। सुप्त का मतलब होता है एक बार वो ध्वंस हुआ होगा ज्वालामुखी में, फटा होगा, उसके बाद वो तब से लेकर अभी तक कोई प्रतिक्रिया या क्रिया नहीं हुई है उसमें। और दूसरा है बैरन द्वीप में, बैरन ज्वालामुखी है, ये अंडमान द्वीप में है, ठीक है। और बैरन जो ज्वालामुखी है वो जागृत ज्वालामुखी है, कहने का मतलब विस्फोट होते रहता है उसमें। तो समझ गए होंगे आप, भारत में कुल 2 ज्वालामुखी हैं जो कि केवल अंडमान निकोबार द्वीप समूह में है, ठीक है, नारकोंडम और बैरन। तो ये तो समझ लिया हमने आज प्रादेशिक सीमा वाली चीज़ें, और यहाँ पे हमने समुद्री तट वगैरह के बारे में जाना। अब मैं बात करूँगा भारत की कुछ विभिन्न जो पर्वत श्रेणियाँ हैं उनकी जो चोटियाँ हैं वो पूछ ली जाती हैं एग्जाम में कि हिमालयी पर्वत श्रेणी की सबसे उच्च चोटी सभी को पता रहता है, माउंट एवरेस्ट है। नीलगिरी की कौन सी है, और अन्नामलाई की कौन सी है, अरावली की कौन सी है, तो ये जानेंगे हम आगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, इसको भी शुरू करते हैं, ऊपर से नीचे की तरफ बढ़ेंगे।
तो सबसे पहले जाते हैं, सबसे जो लंबी पर्वत श्रेणी है के हिसाब से और सबसे नवीन भी है ये हिमालय पर्वत श्रेणी। हिमालय एक वलित पर्वत है जो कि फैला है, देखिए मैंने रेड में दिखाया है आपको, ये देखिए रेड में जो दिखाया है मैंने माउंटेन का सिंबल है, आप समझिए, ठीक है, पहाड़ों का सिंबल है। तो जम्मू कश्मीर से लेकर यहाँ अरुणाचल तक फैली है जो हिमालय की सीरीज है। और हिमालय की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है ये तो आपको पता ही है, माउंट एवरेस्ट है, जिसकी ऊंचाई है 8848, लेकिन कहीं कहीं पे तथ्य 8850 हो गई अब नए आंकड़ों के अनुसार, ठीक है। और इसको नेपाल में, ये नेपाल में स्थित है, ठीक है, माउंट एवरेस्ट नेपाल वाली हिमालय श्रेणी में स्थित है माउंट एवरेस्ट, जिसको नेपाल में बोला जाता है सागर माथा। सागर माथा का मतलब समझ गए होंगे आप, ठीक है। सागर मतलब पहले पता है ना आपको हिमालय की जगह पे क्या था, टेथिस सागर था। आंतरिक हलचल से पृथ्वी की हिमालय का निर्माण हुआ वलित पर्वत के रूप में। और मैं बात करूँ हिमालय श्रेणी में ही भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो यह है K2 Godwin Austen, ठीक है, समझ पाए होंगे। अब बाकी देख लेते हैं। अब चलेंगे देखिए अरावली पर्वत श्रेणी, ये रेड में जो मैंने आपको दिखाया आप देख पा रहे हैं, ये पर्वत श्रेणियों का सिंबल है। तो अरावली पर्वत श्रेणियाँ हैं बेसिकली राजस्थान में, और अरावली का जो सबसे उच्चतम शिखर है वो है गुरु शिखर, ठीक है। अरावली पहाड़ियों का सबसे उच्चतम शिखर है गुरु शिखर, जिसकी ऊंचाई है 1722 मीटर, ठीक है, ध्यान रखेंगे 1722, ठीक है। तो ये आपको ऐसे ही याद हो गया, देखिए सिंपली लॉजिक लग गया इसमें, 1722, अरे यार 1722, ठीक है, तो ये हो गया 1722। उसके बाद बात करेंगे दूसरा जो है यहाँ पे देख रहे हैं आप धूपगढ़, ठीक है। तो धूपगढ़ किसकी है, सतपुड़ा रेंज, जो सतपुड़ा की पहाड़ियाँ हैं, ठीक है, मध्य प्रदेश में स्थित हैं बेसिकली ये। और इसमें धूपगढ़ की चोटी सबसे ऊंची चोटी है सतपुड़ा रेंज की, जिसकी ऊंचाई है 1350 मीटर, ठीक है, ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखेंगे आगे, फिर चलते हैं मैकाल पठार, ठीक है। तो मैकाल पठार बेसिकली स्थित है छत्तीसगढ़ में, ठीक है, और इसकी सबसे ऊंची चोटी है अमरकंटक, ध्यान रखेंगे अमरकंटक। यहाँ से कौन सी नदी का उद्गम होता है आप कमेंट करके बताएंगे। और इसकी ऊंचाई है 1036 मीटर, ठीक है, तो 1036 याद रखेंगे आप। नेक्स्ट है देखिए, अब बढ़ते हैं साउथ इंडिया की तरफ, ठीक है। तो साउथ दक्षिण भारत की मैं बात करूं, सबसे पहले चलेंगे केरल में। तो केरल में जो है अन्नामलाई की पहाड़ियाँ हैं, और अन्नामलाई की सबसे ऊंची चोटी है अनाईमुदी, ठीक है, ध्यान रखेंगे, काफ़ी बार पूछा जाता है ये क्वेश्चन कि दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो यह है अनाईमुदी, जिसकी ऊंचाई है 2696 मीटर, 2696 मीटर, ठीक है, ध्यान रखेंगे, ऐसे याद करेंगे तो जल्दी होता है, 2696 अनाईमुदी, ठीक है, एक ट्रिक बता रहा हूँ आपको। उसके बाद मैं बात करूँ, देखिए लक्षद्वीप लिखा है मैंने, लक्षद्वीप कहाँ पे है, अरब सागर में स्थित केंद्र शासित प्रदेश है, और ये 36 द्वीपों से मिलकर बना है। मैंने 36 लिखा ना आगे, लक्षद्वीप में 36 छोटे बड़े द्वीप हैं, और लक्षद्वीप की सबसे ऊंची चोटी है नारचो। ध्यान रखेंगे, ये भी काफ़ी बार पूछा जाता है कि लक्षद्वीप जो केंद्र शासित प्रदेश है वहाँ पे स्थित सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, वो तो नारचो है। ठीक है, अब यहाँ बात हो गई केरल और लक्षद्वीप की। लक्षद्वीप में कितने द्वीप हैं? 36 द्वीप हैं, बता दिया मैंने आपको। अब बात करेंगे, देखिए तमिलनाडु का एरिया आ गया। तमिलनाडु में है नीलगिरी की पहाड़ियाँ। ठीक है, यहाँ पे नीलगिरी अभ्यारण्य भी है, समझ पा रहे होंगे आप। तो नीलगिरी की पहाड़ी की सबसे ऊंची चोटी जो है वो है डोडा बेटा। ठीक है, ध्यान रखेंगे डोडा बेटा, जिसकी ऊंचाई है 2637 मीटर। ठीक है, 2637, 2637, एक एक बढ़ा देना, देखिए 2637। ठीक है, तो डोडा बेटा सबसे ऊंची चोटी है नीलगिरी रेंज की। ठीक है, अब बढ़ेंगे अंडमान निकोबार की तरफ। तो अंडमान निकोबार की जो सबसे ऊंची चोटी है वो है सैंडल पीक। ठीक है, सैंडल पीक अंडमान निकोबार की सबसे ऊंची चोटी है, इसकी ऊंचाई है 730 मीटर। ठीक है, और यहाँ पे मैंने देखिए अंडमान निकोबार लिखा है, और अंडमान निकोबार में छोटे बड़े कुल कितने द्वीप हैं? 247। ठीक है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है। अंडमान निकोबार की सबसे ऊंची चोटी हो गई सैंडल पीक, लक्षद्वीप की सबसे ऊंची चोटी हो गई नारचो। ठीक है, देखिए मेन मेन जगह के तो सब लोग याद करते हैं, तो छोटे छोटे प्लेसेस के भी पूछ लिया जाता है। इसमें मैं बात करूँ छोटा नागपुर पठार रह गया एक। ठीक है, तो छोटा नागपुर पठार की जो सबसे ऊंची चोटी है वो है पारसनाथ। ठीक है, ध्यान रखेंगे, ये भी पूछ लिया जाता है कभी कभी पारसनाथ किस रेंज की सबसे ऊंची चोटी है, तो यह है छोटा नागपुर पठार की। ठीक है फ्रेंड्स, आप समझ पाएंगे। तो ये था देखिए मैप रीडिंग के माध्यम से आज का मैंने ये वीडियो दिया आपको। I hope आपको पसंद भी आया होगा। और ऐसा वीडियो देने से होता क्या है कि जो चीज़ें मैंने आपको बताई हैं इस वीडियो में वो जल्दी से जल्दी आपके माइंड पे कलेक्ट हो जाती हैं। ठीक है, और लॉन्ग टाइम तक आपके मेमोरी में बनी रहती हैं। और आप भी ये कोशिश कीजिए, देखिए मैप रीडिंग काफ़ी अच्छी चीज़ है, बड़ा मज़ा भी आता है इसको बनाने में, और ऐसे कलरफुल बनाइए, काफ़ी अच्छा लगता भी है। ठीक है, और याद भी होता है। तो फ्रेंड्स अच्छे से इनको देखिए, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे सभी एग्जाम्स के लिए, और अच्छे से अपनी स्टडी कीजिए। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। जय हिंद, वंदे मातरम।